हुआज मेरी ईंजर वन के वेड marketing को बबन गल गोटे में दूसर की जा दो नहीं मिफेशन धेसे कहां है सब्सक्रिक अब जुएंगा जियों। हैं पोाफ़ अप्श समय में इस पर क्लिक करेंगे इसपर दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक पेज ओपन हुआ इस पेज पर दोस्तों आप देख सकते हैं derivative trend करके एक option देखने को मिलेगा तो इस derivative trend पर हम click करेंगे इस पर जैसे click करेंगे तो stock market में जितने भी sector करेंगे अब आपको जो भी sector analysis करना है उसका performance देखिए और उस पर क्लिक करिए अब हमें जैसे आटो सेक्टर को analysis करना है तो लास्ट इडिंग session में आटो सेक्टर में 10% की तेज़ी थी और सबसे उपर वो देखने को में मिल रहा था अब इस पर जैसे click करेंगे तो आटो सेक्टर में जितने भी stock list है यहां पर सभी की list आ चुकी है तो सभी stock का पहले performance देख लीजिए यहां पर उनका नाम देख लीजिए यहां पर price percentage में देख लीजिए फिर open interested यहां पर देख लीजिए अब आपको जो stock को analysis करना है ना दोस्तों यहां से select कर लीजिए ठीक है अब मान लीजिए मुझे इस stock को analysis करना है तो मैं इस पर click करूंगा तो आप देख सकते हैं उस stock का chart open हो गया उसी stock को हम बढ़िया दरीके से क्या करते हैं दोस्तों यहां से search भी कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं फस्त नंबर पर आच चुका है इस पर जैसे click करेंगे तो यह watch list में add हो चुका है अब हम क्या करेंगे यहां से हमाज chart पर जो भी time frame बदलना है बदल सकते हैं दोस्तों यहां से candle बदल सकते हैं यहां से tools उप्योग करना है जैसे कि एक trend line का तो trend line हम यहां से यहां तक ड्रॉख करेंगे आप देख सकते हैं कि trend line कैसे उपर का rejection बना के चल रही है एक trend line हम नीचे से भी ड्रॉख करेंगे दोस्तों जो हमें high to low high to low दिखा रही है यहां पर फेल हुआ यहां पर सपोर्ट पेल हुआ यहां पर भी फेल हुआ और यहां पर ऊपर निकलता है ना स्टॉक तो comfort zone में देखने को मिलेगा यह मान के चली 104 रुपे के लेवल पर है और यहां पर अगर 180 के नीचे निकलता है तो यह मान के चली काफी ज्यादा pressure में हमें स्टॉक देखने को मिल सकता है तो हमने बहुत easy तरीके से analysis कर लिया और analysis खाली education के purpose से किया है अब मान यह जो हजार quantity है इस price से कितने क्या रही पता चल रहा है साथी में place by order पर click करेंगे order हमारा submit हो जाएगा और हमारा जो profit or loss यहाँ पर हमें portfolio पर देखने को मिलेगा बहुत easy है दोस्तो angel one के webpage को use करना उसके साथ अगर आप angel one का mobile application यूज करने तो वहाँ पर भी आप लोगों क करेंगे तो यहाँ पर हमें एक option देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है दोस्तो इन स्टाइड इस पर हम दोस्तों जैसे click करेंगे तो एक page open होगा इस page पर हमें सारी सुभी दा उपलब्द कराईए angel one है जैसे कि आप देखिए nifty यहाँ पर मिल जाएगा bank nifty यहाँ पर profit loss यहाँ से देख लो चाइड पर जो भी ट्राइम लगाने हैं से लगाओ candle यहाँ से लगाओ चार्ट पर इंडिकेटर यहाँ लगाओ चार्ट को बढ़िया है यहां से यहां से पूट लेव जो ब्लू कलार में प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है इस पे हम दोस्तों जैस उस्तोक का चार्ट ऑपन हो चुका है चार्ट का हम बढ़िया तरीके से यहां से अनलाइसिस करेंगे भी नीचे बार और सेल का उप्जिन दिख रहा है बार करना है यहां है, चलो बारिए पर क्लिक करेंगे बाए पो हैंड़ों जह से क्लिक लिख करेंगे ओर दोस्तों हमारा जैसे ही सब्मिट होगा हमारा प्रॉपिट वो समय आप लिंक आप लोगों को नीशे डिस्ट्रिप्शिन मिल जाएगा वहाँ से जाके एंजल्वन का डीमेट अकाउंट उपन करो इंस्टाडेट को यूज़ करो पट्टापट से हमारे वीडियो को लाइक करो चैनल को सस्क्राइब करो तो थैंक यू दोस्तो थैंक यू दोस्तो